नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज हम लोग बात करने वाले हैं centrifugal pump में जो vibration होता है वो किस-किस कारणों से होता है। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और अगर मैकेनिकल रिलेटेड कुछ टूल्स वगैरह बाय करना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो आज vibration के कुछ पॉइंट्स को जानेंगे कि किस वजह से vibration होता है। तो पहला पॉइंट है जो कि सबको पता है, ये सबसे बड़ा पॉइंट होता है अलाइनमेंट का। अगर आपने pump में अलाइनमेंट सही से नहीं किया है तो pump में बहुत ज़्यादा vibration होगा और उस vibration के वजह से आपका bearing डैमेज हो सकता है, pump में बहुत ज़्यादा अबनॉर्मल साउंड आ सकता है। दूसरा, अगर आपने अलाइनमेंट सही किया है, बहुत सारे बोलते हैं मैंने डायल गेज में अलाइनमेंट सही किया है, तो अलाइनमेंट आपने सही किया है। बहुत सारे फिटर क्या करते हैं, अलाइनमेंट सही कर देते हैं रीडिंग सही दिखाने के लिए और बेस बोल्ट को लूज छोड़ देते हैं। pump का बेस बोल्ट को या मोटर का बेस बोल्ट को लूज छोड़ देते हैं अलाइनमेंट को मिलाने के चक्कर में। तो ये बहुत गलत प्रोसेस है, इसको आज ही छोड़ दीजिए। ये इस प्रोसेस से आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अलाइनमेंट आपको करना है तो एकदम सही तरीके से करना है। फाउंडेशन जो बोल्ट है उसको फुल्ली टाइट करना है, एकदम जो हैंड टाइट होता है पूरा उससे अच्छी तरह से टाइट करना है। बहुत सारे फिटर को मैंने देखा है अलाइनमेंट को मिलाने के चक्कर में बेस बोल्ट को लूज छोड़ देते हैं। ये बहुत गलत प्रोसेस है। जो भी इंजीनियर इस वीडियो को देख रहे हैं वो जब भी अलाइनमेंट को चेक करने जाएं तो बेस बोल्ट को अपने टूल्स लेके चेक करें। और जो फिटर वगैरह देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि बेस बोल्ट को फुल्ली टाइट करें जब भी अलाइनमेंट करें।
बेस बोल्ट लूज छोड़ के अलाइनमेंट होता नहीं है।
तो दोनों को आप लोगों को ध्यान देना है। अलाइनमेंट जब भी करे रीडिंग को मिलाने के चक्कर में बेस बोल्ट को लूज ना छोड़े। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट ये है कि इम्पेलर को आपको चेक करना है। इम्पेलर कोरेटेड हो जाता है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, जिसका वजह से क्या होता है, सक्शन सही से नहीं कर पाता है pump. सक्शन अगर सही से नहीं कर पाएगा, हेड जो उसका केसिंग का है, केसिंग के चेम्बर में वाटर सही से नहीं आएगा तो बहुत ज़्यादा vibration भी होगा और हीट भी होगा pump. तो इम्पेलर को देखना है, अगर इम्पेलर का वेन वगैरह घिस गया है तो तुरंत इम्पेलर को रिप्लेस करें। उसका वजह से भी आपका pump में vibration बहुत ज़्यादा होगा और आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि अलाइनमेंट भी आपने सही किया है, बेस बोल्ट भी टाइट है, उसके बाद भी vibration हो रहा है। तो आपको इम्पेलर को एक बार चेक करना चाहिए, क्योंकि क्या उसका जो इम्पेलर का वेन वगैरह है वो तो डैमेज नहीं हुआ। इस चीज़ को आपको pump को डिसमेंटल करके इम्पेलर को चेक करना चाहिए, क्योंकि उसका कैपेसिटी कम हो जाएगा pump का, और केसिंग में जो पानी चाहिए उसको सक करने के लिए और डिस्चार्ज करने के लिए वो पानी केसिंग के अंदर उसको नहीं मिलेगा, जिसका वजह से vibration करेगा। और तीसरा पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सोचिए आपने अलाइनमेंट भी सही किया है, इम्पेलर भी आपका सही है, उसके बाद भी vibration हो ही रहा है, तो आप क्या करोगे? परेशान हो जाते हैं बहुत सारे फिटर कि भाई अब क्या हुआ, अब क्यों vibration कर रहा है। तो इसका जो मेन पॉइंट होता है, आप जो फ्लांच देख रहे हैं, दो फ्लांच, एक चीज़ आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है कि जो कैपेसिटी का pump है उसी कैपेसिटी का सक्शन और डिस्चार्ज आपको लगाना होगा। बहुत सारे pump में मैंने देखा है अगर 60 का फ्लांच है तो उसको रिड्यूस कर दिया जाता है 45 में, तो उस तरह से नहीं करना। एक तो मैनुअल में अगर है तो ही करना है, नहीं तो हमेशा आपको याद रखना है जो सक्शन और डिस्चार्ज का फ्लांच दिख रहा है उसी साइज का आपको पाइप लगाना है। आप पाइप को भी पहचान सकते हो उसी फ्लांच से कि जितना का फ्लांच दिख रहा है उस साइज का आप सक्शन और डिस्चार्ज का पाइप लगाइए। और एक पॉइंट है इसमें, सोचिए कोई pump का कैपेसिटी है पंद्रह हॉर्स पावर का है, ठीक है, फिफ्टीन हॉर्स पावर का है, और उसका डिस्चार्ज जो हेड है वो पच्चीस मीटर तक का है। बहुत सारे आदमी क्या करते हैं, उसको पाँच मीटर में, चार मीटर में यूज कर देते हैं उस pump को। इसको आपको नहीं करना है। अगर उस तरह से आप यूज करोगे तो vibration pump का कभी कम नहीं होगा, क्योंकि उसका कैपेसिटी हाई कैपेसिटी का वो pump है, उसका हेड पच्चीस मीटर का है और आपने उसको पाँच मीटर में यूज कर लिया है। तो इस तरह से भी नहीं यूज करना है pump को, उसका देख लेना है हेड का कैपेसिटी क्या है, कितना दूर में आप डिस्चार्ज कर रहे हो। पाइपलाइन का जो सक्शन और डिस्चार्ज का वजह से भी pump में बहुत ज़्यादा vibration होता है। कभी भी आपने देखिए ज़्यादा हेड का आपने pump में pump को यूज कर लिया है और पाँच मीटर पच्चीस मीटर का है, सोचिए पाँच मीटर में आपने यूज कर लिया है, तो आप देखो उसका वाल्व को, जो डिस्चार्ज वाल्व है उसको बंद करके देखिए pump का vibration कम हो जाएगा। इससे आपको क्या समझ में आ रहा है कि वो ज़्यादा कैपेसिटी का था, आपने उसको कम कैपेसिटी जहाँ पे कम डिस्चार्ज है, पाँच मीटर का हेड है, उस जगह में आपने उसको यूज कर लिया है। तो इस तरह से आप लोगों को नहीं करना है। तो pump के हेड को हमेशा चेक कीजिए, आपको टैग में मिल जाएगा। टैग देखने का भी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह से pump का टैग को देखा जाता है, और जहाँ पे जितना का रिक्वायरमेंट है उतना का ही pump को यूज करना है आप लोगों को।
ठीक है, जहाँ पे हाई कैपेसिटी का चाहिए वहाँ हाई कैपेसिटी का कीजिए, जहाँ पे लो कैपेसिटी का चाहिए वहाँ लो कैपेसिटी का कीजिए, क्योंकि इसका वजह से बहुत ज़्यादा vibration होता है और फिटर इसको पकड़ नहीं पाते हैं कि किस लिए vibration होता है, क्योंकि वो अलाइनमेंट भी सही से करते हैं, फाउंडेशन बोल्ट भी फुल्ली टाइट करते हैं pump का, मोटर का, सक्शन डिस्चार्ज का लाइन भी सही रहता है। इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान देना है। और एक दूसरा, जब भी अलाइनमेंट कीजिए, अगर स्पाइडर आपको स्पाइडर डैमेज मिले तो स्पाइडर को रिप्लेस कर दीजिए। अगर हल्का सा भी स्पाइडर आपको दबा हुआ मिले तो उसको आप तुरंत रिप्लेस कर लीजिए, क्योंकि उस स्पाइडर के ज़्यादा गैप का वजह से भी आपका pump में vibration आ सकता है। ये जो कुछ पॉइंट मैंने बताया इसको आप लोग नोट कर लीजिए। पहला, आपको अलाइनमेंट सही करना है, बेस बोल्ट को फुल्ली टाइट करना है आपको। दूसरा, इम्पेलर को चेक करना है, इम्पेलर कोरेटेड नहीं होना चाहिए, इम्पेलर का वेन वगैरह घिसा हुआ नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान देना है। तीसरा, आप लोगों को उसका पाइपलाइन में ध्यान देना है, सक्शन और डिस्चार्ज पाइपलाइन में ध्यान देना है कि वो सही है कि नहीं। और हेड को भी ध्यान देना है कि कितना मीटर का उसका हेड है और आपने कितना मीटर पे उसको यूज किया है। ये सबसे बड़ा पॉइंट है जिसको फिटर नहीं पकड़ पाते हैं। कभी भी आप चेक कर लीजिएगा, जहाँ पे भी हो उसका डिस्चार्ज वाल्व को हल्का सा कम करके देखिए, आपका pump का vibration कम हो जाएगा। इससे ये समझ में आता है कि वो हाई कैपेसिटी का pump था, उसको आपने लो कैपेसिटी जहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है उस जगह में उस pump को आपने यूज कर लिया है। उस जगह में आपको डिस्चार्ज वाल्व को बंद करके ही उस pump को चलाना पड़ेगा। तो इस पॉइंट को आप लोगों को ध्यान देना है। अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और मेरे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।